दोस्तों, आज हम लोग करने वाले हैं एक बहुत ही छोटा सा एक्सपेरिमेंट और ये भी जानेंगे कि साइंस के किस नियम से ऐसा होता है। मेरे हाथ में है ये कागज़ का एक छोटा सा टुकड़ा। इस टुकड़े को क्या किया मैंने, ऐसे करके इधर से छोड़ दिया और एक साइड में सिरे पर मैं मैं इसको पकड़ लेता हूँ और दूसरी तरफ से छोड़ देता हूँ। आप देख रहे होंगे कि ये जो कागज़ है ये नीचे की तरफ झुक गया है। अब आप मुझे बताइए कि ऐसा क्यों हुआ? ऐसा होता है गुरुत्वाकर्षण की वजह से, क्योंकि गुरुत्वाकर्षण बल जो होता है यानी कि ग्रेविटेशनल फोर्स हर एक चीज़ को एक्चुअल में गुरुत्वाकर्षण केवल धरती ही नहीं लगाती, दुनिया की हर एक चीज़, इसलिए इसको यूनिवर्सल लॉ कहा जाता है। दुनिया की हर एक चीज़, दुनिया की हर एक ऑब्जेक्ट एक दूसरे पे फोर्स लगाती है, एक दूसरे पर बल लगाती है। तो यह भी अब हमारी धरती और इस कागज़ के बीच में भी बल काम कर रहा है और उस बल की वजह से ये जो कागज़ है नीचे की तरफ झुकता जा रहा है। अब आप सोच रहे होंगे कि ये नीचे की ओर ही क्यों झुका, क्योंकि दोस्तों न्यूटन के लॉ के अकॉर्डिंग न्यूटन ने अपने गुरुत्वाकर्षण के नियम में यह बताया कि जिस चीज़ का मास यानी कि द्रव्यमान ज़्यादा होगा और जिस चीज़ का द्रव्यमान कम होगा तो कम द्रव्यमान वाली वस्तु अधिक द्रव्यमान वाली वस्तु की तरफ आकर्षित हो जाएगी, यानी कि अट्रैक्ट हो जाएगी। अब आप समझ ही गए होंगे कि धरती का गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा क्यों लग रहा है, क्योंकि धरती का वजन इस छोटे से कागज़ की तुलना में कई लाख गुना ज़्यादा है, तो इसलिए दोस्तों ये नीचे की तरफ झुक गया। अब अगर मैं कह दूं इसको जो है बिना नीचे की तरफ बल लगाए, इसको बिना नीचे की तरफ बल लगाए आपको ऊपर उठाना है, तो आप कैसे करेंगे, चलिए समझते हैं। अगर दोस्तों इसे हमें ध्यान से आपको देखना होगा कि अगर मुझे इसे नीचे से बिना नीचे से बल लगाए हुए उठाना है तो हमें क्या करना होगा। मैं इस हाथ का भी इस्तेमाल नहीं करने वाला, ना तो यहाँ इसकी दी दो बाकी उंगलियों का इस्तेमाल करूँगा, मैं सिर्फ इन दोनों उंगलियों से इसको पकड़े रहूँगा, होल्ड किए रहूँगा। अब जरा देखते हैं अब होता क्या दोस्तों, मैं एक रूल या इसमें यूज करने वाला हूँ। क्या है वो रूल, जरा ध्यान से देखिएगा। नहीं समझे, एक बार फिर समझाता हूँ, जरा ध्यान से देखिएगा। आखिर ये कैसे हुआ, यानी कि मैं जो हवा ब्लो अप कर रहा हूँ, हवा फूंक रहा हूँ, मैं इसमें फूंक मार रहा हूँ, वो नीचे ना मार करके ऊपर मार रहा हूँ, फिर भी ये ऊपर क्यों रहा नहीं? ऐसा साइंस के किस नियम से होता है दोस्तों? तो ऐसा होता है साइंस के एक नियम है जिसका नाम होता है बर्नौलीज थ्योरम, बर्नौली की प्रमेय। बर्नौली की प्रमेय आप नीचे देख सकते हैं। बर्नौली की इस थ्योरम के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जब हम यहाँ पर वेग यानी वेलोसिटी को ज़्यादा कर देते हैं, क्योंकि जैसे ही मैंने फूंक मारा तो फूंक के द्वारा हवा का जो वेग है यानी वेलोसिटी ऑफ एयर जो है वो ज़्यादा हो जाती है, और जैसे वेलोसिटी ऑफ एयर ज़्यादा हो गई तो इस फॉर्मूले के अकॉर्डिंग आप देख सकते हैं ऊपर का प्रेशर कम हो जाएगा। यानी जब ऊपर का प्रेशर कम हुआ that means कि नीचे का प्रेशर हाई हो जाएगा, नीचे से प्रेशर लगने लगेगा। भले ही इसमें हमें ये प्रेशर दिखाई नहीं देता, लेकिन ये नीचे की तरफ से प्रेशर ऊपर की ओर जाता रहता है, और जिस वजह से हमारे एक हल्का सा फूंक मारने पर भी ये कागज़ का टुकड़ा ऊपर की ओर उड़ जाता है।